हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk की इस वीडियो में आपका वेलकम है दोस्तों। तो आज मिलने वाला है दोस्तों टॉप 50 क्वेश्चन आपको मिलने वाला है दोस्तों। ये वीडियो का आठवां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी सात पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी चैनल पे जाके आप देख सकते हैं दोस्तों। और ये क्वेश्चन आपको डेली मिलने वाला है दोस्तों, इसलिए study read out चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें दोस्तों। और ये क्वेश्चन आपको रट लेना है दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना दोस्तों इन क्वेश्चन को, और पूरा वीडियो देखना है दोस्तों, क्योंकि सभी आने वाले एग्जामों के लिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय व रणथंभौर के पतन के समय यहाँ का शासक कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हमीर देव था रणथंभौर का शासक जब अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। नेक्स्ट है, ढूंढाड़ राज्य का स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, दुल्हे राय ने की थी ढूंढाड़ राज्य की स्थापना। नेक्स्ट है, दिलवाड़ा में आदिनाथ मंदिर का निर्माण करवाया था। तो इस ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, विमल शाह ने करवाया था आदिनाथ मंदिर का निर्माण। नेक्स्ट है, चावंड शैली की चित्रकला किस शासक के शासनकाल में विकसित हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राणा प्रताप के शासनकाल में विकसित हुई थी चावंड शैली की चित्रकला। नेक्स्ट है, राजस्थान में कालीबंगा किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हनुमानगढ़ जिले में स्थित है राजस्थान में कालीबंगा। नेक्स्ट है, पिछवाइयों का चित्रण का मुख्य का चित्रण का मुख्य विषय है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Shri Krishna की लीलाएं हैं पिछवाइयों के चित्रण का मुख्य विषय है। नेक्स्ट है, ईसबगोल का मुख्य उत्पादक कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जालौर जिला है ईसबगोल के उत्पादन का मुख्य जिला। नेक्स्ट है, निम्न में से किस शंखलिपि के प्रचुर संख्या में प्रमाण उपलब्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बैराट के प्रमाण उपलब्ध है शंख लिपि के। नेक्स्ट है, कृष्णा कुमारी कहाँ की राजकुमारी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उदयपुर की राजकुमारी थी कृष्णा कुमारी। नेक्स्ट है, अजमेर मेरवाड़ा को उसकी अलग व्यवस्था के कारण किस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसे सी श्रेणी के अंतर्गत रखा गया है अपनी अलग व्यवस्था के कारण अजमेर मेरवाड़ा को। नेक्स्ट है, मूर्तिकला के सिद्धहस्त सोमपुर जाति के शिल्पी मूलतः कहाँ से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बांसवाड़ा जिले से संबंधित है सोमपुर जाति के लोग, जो कि मूर्तिकला में सिद्धहस्त व्यक्ति है। नेक्स्ट है, राजस्थान एकीकरण के कितने चरणों में जयपुर व जोधपुर रियासत शामिल हुई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चार चरणों के अंदर शामिल हुई थी जयपुर और जोधपुर रियासत राजस्थान में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अभ्यारण्य अजगरों के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रामगढ़ अभ्यारण्य फेमस है अजगरों के लिए। नेक्स्ट है, सुकड़ी गुहिया नदी के किनारे कौन सा शहर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सोजत शहर पाली स्थित है सुकड़ी गुहिया नदी के किनारे। नेक्स्ट है, राजस्थान की पाकिस्तान के साथ लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है, जो कि पाकिस्तान के साथ लगती है राजस्थान की सीमा। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान राज्य में किस जिले को अन्न का कटोरा है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, श्री गंगानगर जिले को कहते हैं अन्न का कटोरा राजस्थान में। नेक्स्ट है, पानी को ठंडा रखने के लिए बादला ठंडा रखने के लिए बादला कहाँ बनाए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जोधपुर में बनाए जाते हैं बादला, जिसकी सहायता से पानी को ठंडा रखा जा सकता है। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य में अभ्रक ईंटों का निर्माण होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट है, भीलवाड़ा जिले में होता है अभ्रक ईंटों का निर्माण राजस्थान में। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य में वनों में सर्वाधिक क्षेत्र वाला वन है। तो ऑप्शन नंबर सी दोक वन है, जो कि वनों के क्षेत्र में सर्वाधिक क्षेत्र वाले वन है। नेक्स्ट है, देश में खनिज उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पांचवा स्थान है राजस्थान राज्य का खनिज उत्पादन की दृष्टि से। नेक्स्ट है, पंडित नेनूराम शर्मा कौन से प्रजामंडल आंदोलन के प्रसिद्ध नेता थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कोटा प्रजामंडल आंदोलन के प्रसिद्ध नेता थे पंडित नेनूराम शर्मा। नेक्स्ट है, नीमड़ा हत्याकांड किस आंदोलन से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक ही आंदोलन से संबंधित है नीमड़ा हत्याकांड। नेक्स्ट है, निम्न में से किस राजपूत मनसबदार को अकबर ने फरजंद की उपाधि अकबर ने फरजंद की उपाधि दी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मानसिंह को दी थी फरजंद की उपाधि अकबर ने। नेक्स्ट है, अकबर द्वारा महाराणा प्रताप को मैत्री स्थापित करने के लिए गठित तृतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भगवंत दास ने किया था तृतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व महाराणा प्रताप से मैत्री स्थापित करने के लिए। नेक्स्ट है, मिट्टी अपरदन किस प्रकार रोका जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी प्रकार से, मतलब वनों की पट्टी लगाकर, पशुओं को चारागाह में चराकर, बहते हुए जल को रोककर, इन तीनों तरीकों से मिट्टी अपरदन को रोका जा सकता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में कृषकों के लिए सर्वाधिक लाभकारी मिट्टी है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, जो बलुई दोमट मिट्टी है वह सर्वाधिक लाभकारी मिट्टी है राजस्थान के कृषकों के लिए। नेक्स्ट है, बेड़च नदी को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, आयड नदी के नाम से भी जाना जाता है बेड़च नदी को। नेक्स्ट है, माही नदी पर कनाडा बांध निर्माण किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में निर्मित किया गया है माही नदी पर कनाडा बांध। नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान में रघुनाथ पर्वत शिखर स्थित है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सीकर में स्थित है रघुनाथ पर्वत शिखर राजस्थान में। नेक्स्ट है, भारत पाकिस्तान के मध्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा का नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Radcliffe रेखा है भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा का नाम। नेक्स्ट है, निम्न में से हमादा किसे कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो चट्टानी मरुस्थल को कहते हैं हमादा। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान के पहले और एकमात्र प्रधानमंत्री बनाए गए। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हीरालाल शास्त्री को बनाया गया था पहला और एकमात्र प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है, एकलिंग महामत्य ग्रंथ का लेखन कार्य किस शासक द्वारा पूरा किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Maharana Kumbha के द्वारा पूरा किया गया था एकलिंग महामत्य ग्रंथ का लेखन कार्य। नेक्स्ट है, राजपूतों की उत्पत्ति के उत्पत्ति के संबंध में अग्निकुंड के सिद्धांत से किस वंश का उदय नहीं हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, राठौड़ वंश का उदय नहीं हुआ है। नेक्स्ट है, ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी किस पुरास्थल को कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गणेश्वर पुरास्थल को कहा जाता है ताम्रयुगीन संस्कृति की जननी। नेक्स्ट है, कालीबंगा की सभ्यता किस नदी के किनारे फैली थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सरस्वती नदी के किनारे फैली थी कालीबंगा की सभ्यता। नेक्स्ट है, राजस्थान को कौन सा दुर्ग परन दुर्ग है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रणथंभौर दुर्ग है, जो कि परन दुर्ग है। नेक्स्ट है, राजस्थान में लघु कटारगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर स्थित है लघु कटारगढ़ दुर्ग। ने राजस्थान की एकमात्र देवी जो खंडित रूप में पूजी जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, शीतला माता है और राजस्थान की एकमात्र देवी जिसकी खंडित रूप में पूजा होती है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष रामनवमी के दिन बाबा झुंझार जी का मेला किस स्थान पर लगता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शालोदड़ा में लगता है झुंझार जी का मेला। नेक्स्ट है, केशर कालमी किस लोक देव लोक देवता की घोड़ी का नाम था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पापूजी लोक देवता की घोड़ी का नाम था केशर कालमी। नेक्स्ट है, चूड़ीदार पैजामे के स्थान पर पहने जाने वाले वस्त्र को क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसे ब्रीचेस कहा जाता है। नेक्स्ट है, रणकपुर के कुंभाकालीन जैन मंदिर का शिल्पकार निम्न में से कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वास्तुविद देपाक है शिल्पकार कुंभाकालीन जैन मंदिर का। नेक्स्ट है, राजस्थान में लठमार होली मनाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महावीर जी के मनाई जाती है लठमार होली राजस्थान में। नेक्स्ट है कबीर पंथी संप्रदाय के बारे में सत्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी सत्य है। तो ऑप्शन नंबर ए है कबीर वाणी इस पंथ का मुख्य ग्रंथ है। ऑप्शन नंबर बी है इस पंथ को रामानंद के शिष्य कबीर ने चलाया था। ऑप्शन नंबर सी है इस पंथ के साधु विवाह नहीं करते हैं। तो तीनों ही कथन सही है कबीर पंथ संप्रदाय से। नेक्स्ट है रामानुजाचार्य। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वैष्णव धर्म के अनुयायी थे रामानुजाचार्य। नेक्स्ट है आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Swami Dayanand Saraswati ने की थी आर्य समाज की स्थापना। नेक्स्ट है राजस्थान नेक्स्ट है राजस्थान में अग्नि नृत्य संप्रदाय से है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जसनाथी संप्रदाय से संबंधित है अग्नि नृत्य। नेक्स्ट है राजस्थान में किस स्थान पर बौद्ध चैत्यालयों के अवशेष मिलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बैराड़ जयपुर में मिलते हैं बौद्ध चैत्यालयों के अवशेष। राजस्थान में तीजोत्सव का आयोजन किस जिले में होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जयपुर जिले में होता है तीज उत्सव का आयोजन।